Hi everybody, I am Suman Malik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आईपीसी का एक बहुत ही फेमस और लैंडमार्क केस जिसका नाम है KM Nanavati versus State of Maharashtra 1962 का एक केस है। सो, ये केस रिलेट करता है सेक्शन 300 ऑफ आईपीसी जो मर्डर के बारे में, उसका फर्स्ट एक्सेप्शन ये उससे डील करता है। तो इस केस का डिसीजन जानने से पहले इसके थोड़े से फैक्ट समझ लेते हैं क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस केस के लिए। तो चलिए देखते हैं।
Hi everybody, let's crack PCS J with Unacademy. अगर आप जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपकी बहुत हेल्प करने वाला है। Unacademy पे बहुत सारे जुडिशरी प्रिपरेशन के बैचेस चलाए जा रहे हैं जहां पर एक्सपर्ट गाइडेंस से आपकी प्रिपरेशन करवाई जाएगी। आप अपनी पसंद से कोई भी बैच ज्वाइन कर सकते हैं। सो जुडिशरी का बैच ज्वाइन करने से आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, जैसे कि लाइव डाउट सॉल्विंग होगा, लाइव मेंटरशिप होगा, मेन फोकस टेस्ट सीरीज होगा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स जो है आपको Unacademy पर मिलने वाले हैं। सो पेड क्लासेस के साथ साथ वहाँ पर फ्री लाइव क्लासेस भी अवेलेबल हैं जो ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट पर हैं फ्री लाइव क्लासेस, जिसमें स्टेट लॉज हो गया, लोकल लॉज हो गया, वो भी कवर किए हुए हैं। आप पेड क्लास लेने से पहले फ्री लाइव क्लासेस देख सकते हैं। हर सब्जेक्ट का डे वाइज डिवाइड किया गया है मॉक टेस्ट और टाइमिंग भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। आईपीसी, सीआरपीसी, सीपीसी और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स का डे वाइज जो है टेस्ट डिवाइड किया गया है जो आपको जुडिशरी की प्रिपरेशन में हेल्प करेगा। अब यहाँ पर सब्सक्रिप्शन दिया हुआ है, आप अपनी सहूलियत के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और सभी बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में है। जब भी आप सब्सक्रिप्शन परचेज़ करेंगे वहाँ पर आप एक रेफरल कोड यूज़ करिए डब्ल्यू ओ एल टेन, जिससे आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा और अपनी प्रिपरेशन करिए Unacademy के साथ।
KM Nanavati versus State of Maharashtra के केस में एक्यूज्ड का नाम रहता है KM Nanavati, जो आप इस केस के नाम में देख ही रहे हैं, और मिस्टर नानावटी की वाइफ का नाम होता है सेल्विया और डिसीज्ड का नाम होता है मिस्टर आहूजा। अब इस केस में क्या रहता है कि जो KM Nanavati जो हैं इसमें वो नेवी के कमांडर होते हैं, तो अपने काम की वजह से वो घर में कम, घर से बाहर ड्यूटी पे ज़्यादा रहते थे। तो जो इनकी वाइफ है सेल्विया, उनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो जाता है मिस्टर आहूजा के साथ, और मिस्टर आहूजा एक अनमैरिड मैन होते हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन होते हैं। तो एक दिन क्या है, सेल्विया ये सारी बातें अपने हस्बैंड को डिस्क्लोज कर देती है कि भाई उसका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है आहूजा के साथ, ये सारी बातें। तो ये सारी बातें सुनने के बाद KM Nanavati का एज सच कोई रिएक्शन नहीं होता है, वो सिंपली बातें सुन सुनता है, इससे ज़्यादा वो रिएक्ट नहीं करता। सो नेक्स्ट डे या कुछ दिन बाद जो है मिस्टर KM Nanavati अपनी वाइफ और बच्चों को, उनके तीन बच्चे होते हैं शादी से, तो उन्हें जो है मूवी हॉल में छोड़कर आता है मूवी देखने के लिए और बोलता है कि मैं छः बजे जब मूवी ख़त्म हो जाएगी वापस आकर उन्हें पिक कर लूँगा। सो अराउंड वन थर्टी का टाइम होता है जब वो उन्हें मूवी हॉल में ड्रॉप करता है और सिक्स ओ क्लॉक तक वो उन्हें वापस पिक करने के लिए आता है, ठीक है। तो ये जो टाइम पीरियड था वन थर्टी से लेकर सिक्स ओ क्लॉक का, इस टाइम के दौरान वो अपने शिप पर जाता है, शिप से रिवॉल्वर लेता है और मिस्टर आहूजा के घर पहुंच जाता है फ्लैट पर, अ, उनसे कुछ बातें करने के लिए। तो जब वो मिस्टर आहूजा से मिलता है तो KM Nanavati उससे पूछते हैं कि भाई क्या तुम मेरी वाइफ से शादी करोगे और मेरे बच्चों का ख्याल रखोगे क्या? तो इस पर मिस्टर आहूजा का रिएक्शन कुछ ऐसे रहता है कि भी क्या मैं हर उस महिला से शादी कर लूँ जिसके साथ मेरा रिलेशनशिप है। तो ऐसी बातें सुनकर, अ, KM Nanavati जो है प्रोवोक हो जाता है और वो उसे गोली मारकर उसकी हत्या कर देता है। ये उसके फैक्ट्स रहते हैं इस केस के, ठीक है। तो उसको शूट करने के बाद KM Nanavati जाता है पुलिस स्टेशन और वहाँ सरेंडर करता है और उस पर 302 का मामला चलाया जाता है। ओके, सो लोअर कोर्ट ने उन्हें गिल्टी माना है, हेल्ड गिल्टी। हाई कोर्ट जो है उन्हें गिल्टी करती है, sorry, my mistake, lower court जो है उसे गिल्टी नहीं मानती है, not held guilty, and high court बोलते हैं गिल्टी अंडर सेक्शन 302। ये यहाँ तक का मैटर था। अब हमें ज़्यादा जानना ज़रूरी है सुप्रीम कोर्ट का क्या ऑब्जर्वेशन रहा वो देख लेते हैं और इसमें लीगल इशू क्या बनते हैं। इस केस में देखिए दो मेजर लीगल इश्यूज फ्रेम हुए थे, वैसे तो और भी थे लेकिन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता रही हूँ। पहला देखिए, is there any standard of reasonable man for the application of the doctrine of grave and sudden provocation. तो ये जो डॉक्ट्राइन है ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन का, आप जो है एक रीजनेबल मैन पर ही एप्लीकेबल कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो रीजनेबल मैन जो आप यहाँ बोल रहे हो इसका कोई स्टैंडर्ड है, मतलब कि भी आप इस तरह के पर्सन को तो आप इस कैटेगरी में फॉल करोगे, इस तरह के पर्सन को नहीं करोगे। तो क्या स्टैंडर्ड रहता है आप रीजनेबल मैन सर्च करने के लिए, ये इसका बेसिकली लीगल इशू था। दूसरा इसका था whether the provocation was grave and sudden. तो मिस्टर आहूजा के द्वारा अगर कोई प्रोवोकेशन दी भी गई है, क्या वो प्रोवोकेशन इस तरह की नेचर की है जिसे हम ग्रेव और सडन बोल सकते हैं। तो ये दो इसके मेजर इश्यूज थे। अब इसका सुप्रीम कोर्ट का ऑब्जर्वेशन देख लेते हैं वो क्या था। अब सुप्रीम कोर्ट का ऑब्जर्वेशन एंड डिसीजन देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने इसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख दिए हैं, सो हम एक के बाद एक सब डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं। There is no fix standard of reasonableness. जो हमने इशू में पढ़ा था कि भी क्या कोई फिक्स स्टैंडर्ड, अ, है कि भी रीजनेबल पर्सन टेस्ट करने का कि भी ये पर्सन रीजनेबल में, रीजनेबलनेस में, अ, मतलब फॉल करता है या नहीं करता। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट कहती है एज सच कोई फिक्स स्टैंडर्ड नहीं है कोई रीजनेबल मैन कंसीडर करने का, क्योंकि हर पर्सन का बैकग्राउंड अलग होता है, वैल्यूज़ अलग होती है, सोसाइटी अलग होती है, कल्चर अलग होता है। तो इस बेसिस पे हर पर्सन जो है एक अलग-अलग कैटेगरी का रहता है। तो कौन पर्सन आप रीजनेबल बोलोगे किसे नहीं बोलोगे, ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है और सिचुएशन पे डिपेंड करता है क्या वो उस सिचुएशन से प्रोवोक हो सकता है या नहीं हो सकता है, ठीक है। तो क्लियर कट ये है कि कोई फिक्स स्टैंडर्ड नहीं है रीजनेबलनेस डिफाइन करने का।
ओके, नेक्स्ट देखिए, एक्यूज्ड हैड द मोटिव। अब यहाँ पर KM Nanavati के पास एक मोटिव था, उसकी वाइफ सेल्विया का जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था मिस्टर आहूजा के पास, वो एक नॉर्मल पर्सन के लिए सफिशिएंट रहता है प्रोवोक करने के लिए। ऑफकोर्स ग्रेव भी है, अब सडन तो हम अभी आगे देखेंगे, बट ये ग्रेव रहता है और सफिशिएंट है एक नॉर्मल पर्सन को, एक सेन पर्सन को मतलब मोटिव देने के लिए, it's very clear. Okay, next देखिए, accused regained his self control. अब जो मैंने आपको समय बताया था कि भी अराउंड 1:30 वो अपनी वाइफ और बच्चों को सिनेमा हॉल में छोड़कर जाता है और 6 बजे पिक करने के लिए बोलता है। तो जब वो उसकी वाइफ ने ये डिस्क्लोज़ किया था कि भी उसका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, तब से लेकर और जब वो मूवी हॉल तक का जो सीन आता है वो एक बहुत सफिशिएंट टाइम पीरियड रहता है किसी को काम डाउन होने के लिए, रिलैक्स होने के लिए, क्योंकि अगर कोई इस तरह की बात सुनकर इंस्टेंटली रिएक्ट कर दे तो ऑफकोर्स वो तो, अ, ऑफकोर्स उसको एक्सेप्शन का बेनिफिट मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर पूरा एक टाइम पीरियड है उसको काम डाउन होने के लिए। तो यहाँ पर भी एक डाउट क्रिएट होता है, अ, KM Nanavati की साइड पर। एंड किल्ड आहूजा डेलिबरेटली। और जो बुलेट की इंजरीज जो मिली थी, अ, मिस्टर आहूजा की बॉडी से, उन इंजरीज को देखकर ऐसा लगता है कि भी गोली जो है नेग्लिजेंटली या फिर गलती से नहीं मारी गई है, वो सोच समझकर ढंग से मारी गई है उसको गोलियां। तो उसे बुलेट की इंजरीज को देखकर ही पता चलता है कि भी KM Nanavati ने जानबूझकर उसको शूट किया था। आगे देखिए, so Supreme Court confirm the conviction and held guilty. तो इसमें KM Nanavati को सेक्शन 300 का जो फर्स्ट एक्सेप्शन है उसका बेनिफिट नहीं मिलता है और उसकी कन्विक्शन को कंफर्म कर दिया जाता है। तो ये सारा था इस केस के बारे में। अगर फिर भी किसी को कोई डाउट है या कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, और मैं सबके कमेंट पढ़ती हूँ, हो सकता है कभी जल्दी रिप्लाई नहीं कर पाती, बट मैं पढ़ती सबके कमेंट हूँ। सो, अ, प्लीज़, uh, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए and see you next time.